Hello guys, welcome back to my new videos में बात करने वाले हम NIFTY 50 के बारे में जानेंगे कल क्या हो सकता है, क्योंकि कल है हमारा बैंक निफ्टी का एक्सपायरी। आज के दिन वैसे तो पूरा दिन मार्केट बहुत ज़्यादा साइडवेज था, लेकिन हमने फिर भी दो ट्रेड निफ्टी में बनाए हैं, दोनों ट्रेड हमारे सक्सेसफुल ट्रेड थे। चलिए देख लेते हैं आज कहाँ पर काम करा है, क्या काम करा है, देन उसके बाद बात करेंगे हम कल के प्लानिंग के बारे में। तो जाएंगे अपने टेलीग्राम ग्रुप पर, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको चाहिए बेनिफिट। हमने कल मार्केट में बात की थी कि मार्केट यहाँ से गिर सकता है उसको लेके, लेकिन मैंने आपको ये भी बताया था कि मार्केट किधर भी जाए हमें हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, पैसा बनाना। अगर आप देखोगे तो मार्केट आज फॉल किया है लास्ट के टाइम में, otherwise market full on sideways था। हमारा मॉर्निंग का ट्रेड कुछ खास बड़ा नहीं गया, 30 पॉइंट का ट्रेड था। निफ्टी का trade one is to one done किया था। उसके बाद अगर एक्चुअली ये गया इसके ऊपर भी था, लेकिन one is to one done is sufficient for me. उसके बाद अगर आप देखोगे ये हमारे मेंबर्स का कुछ प्रॉफिट है आज के दिन। आज भी ज़्यादा लोग एक्टिव नहीं थे, बट जिन्होंने पैसा बनाया जो आप देख सकते हैं निफ्टी और फिन निफ्टी के अंदर कुछ ये छोटा मोटा ही पैसा आज के दिन बना है। ठीक है, अभी एक इम्पोर्टेंट जो बात है वो आप लोगों को बतानी है, वो क्या है। देन उसके बाद क्या हुआ, पूरे दिन मार्केट साइडवेज था। दो बजे हमने एक और निफ्टी में प्लान किया, 138.5 का प्रीमियम हमने दिया अपने मेंबर्स को, 170 का हाई मारा, 160 गया, तब मैंने आप लोगों को अपडेट किया, वन इस टू वन यहाँ पे भी मिल गया था, मतलब वन इस टू टू एक्चुअली मिल गया। और यहाँ पर हमारा व्यू क्या था कि मार्केट हमारा 23,300 तक चला जाएगा, मैं अभी दिखाऊंगा आप लोगों को, और उसके बाद और कोई नया ट्रेड नहीं बना। तो आप जाइए और ज्वाइन कर लीजिए, आपका कहीं ना कहीं फायदा जरूर हो जाएगा। अब बात करें अगर मार्केट की, तो चलिए बता देता हूं मैं आप लोगों को, एक सेकंड दो मुझे। सो, पहली ट्रेड हमारी मॉर्निंग की बनी थी ये, ठीक है, एंड दूसरी ट्रेड हमारी बनी थी ये ग्रीन कैंडल के नीचे, यानी कि ये वाली, ठीक है। लेकिन व्यू क्या था मेरा, व्यू था ये 23,300। देखो मार्केट 23,300 आया, अगेन ऊपर गया, उसके बाद 3 बजे के अराउंड आई थिंक ये ब्रेकडाउन किया है इस कैंडल में। तो 3 बजे के बाद मैं काम करवाता नहीं हूं, लेकिन अगर कोई होल्ड करता, क्योंकि आपका एसएल कहीं यहाँ कहीं ऊपर था, तो आपको लॉस नहीं होता, आपको एक बढ़िया मोमेंटम देखने को मिलता, क्योंकि मैंने जहां पर ट्रेड दिलाई थी वो लेवल थे 23,335 के अराउंड के। 23,335 से मार्केट कहां पे आ गया, दो सौ ऑलमोस्ट 100 पॉइंट का फॉल मिला है अगर कोई ट्रेड को होल्ड करता डे एंड तक। बट मैं किसी को रिकमेंड नहीं करता इतना ट्रेड को होल्ड करने के लिए। सो पॉइंट इज, यहाँ पे मूव आया, हमने यहाँ कैप्चर किया, यहाँ पे मूव आया, हमने यहाँ कैप्चर किया। हालांकि मेरा एक व्यू यहाँ पर कॉल साइड के लिए भी था। क्यों था? क्योंकि मार्केट ना अच्छा सपोर्ट बना के ऊपर निकला था। देखो कल भी मार्केट ने यही काम किया था, देखो अच्छा सपोर्ट बना के निकला और रेजिस्टेंस लेवल से गिर गया। यही एक रीजन था जो यहाँ पे मुझे डाउट था कि हो सकता है कि ये वापस से फॉल कर जाए। मैंने यहाँ पर भी ट्रेड दिया था कॉल साइड के लिए, लेकिन वो ट्रिगर ही नहीं हुआ, ठीक है। तो एज सच मैं कभी बायस नहीं होता हूँ। ये एक ऐसा लेवल था जहाँ पर मार्केट में कंफ्यूजन था मेरे लिए, क्योंकि मार्केट यहाँ पे गिर भी सकता था और थोड़ा बहुत अगर अच्छी ऑर्डर प्लेस होते तो ये यहाँ पे अपसाइड निकल जाता, ठीक है। तो यहाँ पर कल हमने देखो ट्रेड बनाया था, लेकिन यहाँ पर हमारा एसएल गया था और यहाँ पे हमारा कल टारगेट मिला था। आज हमने यहाँ पे टारगेट लिया, यहाँ पे टारगेट मिला, तो बढ़िया बढ़िया रहा आज का दिन ओवरऑल निफ्टी के लिए। हालाँकि अगर आप देखोगे तो कितने पॉइंट में आज मार्केट घुमा, ये अगर रेंज लेते हैं तो ये 330 का रेंज है, ये 330 पॉइंट में, और कितने बजे से कितने बजे तक घुमा है ये भी आपको देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो अगर हम बात करें 10 बजे से लेके ऑलमोस्ट डेढ़ दो बजे तक हम ये 30 पॉइंट में ही घूमे हैं, तो एज सच बड़ा मूव नहीं आया है, छोटा ही मूव था, लास्ट में बड़ा फॉल हुआ है तो हमने वो कैप्चर किया। अब बात करें अगर कल की कि कल क्या हो सकता है भैया, तो वापस से हमारी प्लानिंग देखो, मैंने आपको पहले भी बोला है कि मार्केट में ना आज देखो कॉल साइड में भी ट्रेड बना है, पुट साइड में भी ट्रेड बना है, लेकिन मार्केट तो ओवरऑल साइडवेज ही था ना। तो आपको समझना पड़ेगा कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है पैसा बनाना, आपके लिए इंपॉर्टेंट ये है ही नहीं कि मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, ठीक है। अभी क्या कर सकते हैं कल के लिए, मैं बायस हूं थोड़ा कल के लिए पुट साइड के लिए, क्योंकि पुट साइड में हमको बढ़िया टारगेट मिल सकते हैं। अगर हमारा मार्केट तेईस या दो सौ तीस के नीचे निकलता है, पहला टारगेट तेईस हजार दो सौ, दूसरा टारगेट तेईस हजार एक सौ सत्तर और एक सौ पचास, ठीक है, हमें ये अच्छे लेवल्स मिल सकते हैं डाउन साइड के लिए, ठीक है। यहाँ पर ये मैं अपनी पोजीशंस जो भी ट्रेड लेता हूँ ना, ये यहाँ पर लगा के इसलिए दे रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ पाए कि किसमें आपका एसएल गया है, किसमें आपको टारगेट मिले हैं, सो that अभी ये नया ही चालू किया है, आपको इससे थोड़ा बहुत समझ में आएगा कि हमें बढ़िया ट्रेड्स कहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। अगर, अगर हम एक दो तीन चार पाँच छः पिछले छह ट्रेड जो आपको ये देखने को मिल रही हैं इनकी बात करें तो छह में से एक एसएल गया है और पांच में हमको वन इस टू वन का मिनिमम टारगेट मिला है। चलिए अब बात करें अगर अपसाइड के जाने की, तो अपसाइड में कब तक काम नहीं करने वाला हूं, जब तक हमारा मार्केट तेईस या तीन सौ के ऊपर नहीं आ जाता तब तक हम अपसाइड के लिए नहीं सोचेंगे, ठीक है। ध्यान रखो तेईस या तीन सौ के ऊपर आएगा मार्केट, उसके बाद हम कॉल साइड की प्लानिंग करेंगे, और तेईस या दो सौ तीस के नीचे, यानी कि ये जो लो है, ये लो के नीचे अगर निकलते हैं तो हमको बढ़िया ये वाला टारगेट देखने को मिल जाएगा, पहला टी वन टारगेट, और इसके ऊपर हम प्लान करेंगे कॉल साइड के लिए। ज्यादा कुछ है नहीं, ठीक है, बताने के लिए। मार्केट ट्रेंडी होगा तो मजा आएगा, लेकिन अगर हम पिछले दो दिन की बात करें तो ये मार्केट हमारा साइडवेज मार्केट है। ओके, I hope समझ गए होंगे। I hope आज किसी ने लॉस नहीं किया होगा। ओवरऑल ओके दिन था क्योंकि हमारे दो ट्रेड बने, अदरवाइज मार्केट साइडवेज था। तो अगर आपका कुछ नहीं भी बना आज के दिन तो फाइन है, कोई दिक्कत नहीं है, बस ओवर ट्रेड ना हुआ हो। बाकी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना चाहते हो मेरे से पूछ सकते हो। Thank you so much, मिलते हैं बैंक निफ्टी की वीडियो में।